नहीं आप कहते क्यों नहीं है आप इस बात को किसी मीडिया ने कहीं उठाया नहीं खाली हम ही एक है जो अवेलिबुल हैं तो सब लोग हमीं से बात करने आ जाते हैं लेकिन खैर मुझे खुशी है कि आज की दिन आप लोग यहां पर आए मेरे उमिद्वारी के बारे में बात करने के लिए यह चुनाओ मैंने बार-बार जोड़ देके कहा है कि बहुत महत्रपुर्ण है क्योंकि आने वाले दिनों में यह दिशा तै करेगा कि भारत में प्रजातंत्र बचेगा या धिर धिर करके समप्त हो जाएगा अभी तक जितने संकेत मिल रहे हैं उससे यही लग रहा है कि हम समाप्ति की और बढ़ रहे हैं और इसलिए पूरे देश में घूम कर और मीडिया के माध्यम से और भी जितने माध्यम उपलब्द से उनके माध्यम से मैंने पूरे देश में ये संदेश देने का प्रयास किया है कि ये राश्पती का चुनाओ क्यों इतना अब आज वोटिंग हो रही है, मैं सारे मद्दाताओं से अपील करना चाहता हूँ कि वो अपनी अंतरात्मा की आवाज सुने, ये वोट जैसा आप जानते हैं, इसमें पार्टी का विप्त नहीं जारी होता है, और इसमें सीक्रेट बैलेट होता है, तो इसलिए हर किसे से उम करनुसार, इसमें बोट डालेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ कि जितने मद्दाता हैं पूरे देश में, वो अपने विवे का इस्तमाल करेंगे, और प्रजातंत्र को बचाने के लिए, मेरे पक्ष में अपना बोट कास्ट करेंगे, धन्यवाद. पहले भी आपने बोला था अंतरात्मा के अवास होनेगा, आपको लगता है कि इससे फरक पड़ेगा, इसलिए मैं यह अप्री कर रहा हूँ. पीजेपी बहुत कॉन्फिडेंट है अपने नंबर्स को लेके कि उनके तरफ से जो एंडिय का जो कैंड़ेट है वही प्रेसिडेंट बनेगे. तो फिर करने की जुरुत क्या है चुनाओ, बीजेपी खॉन्फिडेंट है, तो देक्लेर कर देंट, चुनाओ कराने की जुरुत ही ने, प्रेकार दिन भर बरबाद हो रहा है. मैं एक पुलिटिकल लड़ाई ही नहीं लड़ा हूँ, आप सब जानते हैं, कि मैं सरकारी एजेंसियों के खिलाब भी लड़ाई लड़ा हूँ, इसमें सरकारी एजेंसियां बहुत सक्रिय हो गई हैं, और राजनायतिक दलों में तोड़-फोड करवाने का काम कर रही हैं, लोगों को इस बात के लिए बाध्य कर रही हैं, कि वो उनके पक्ष में बोट डाले, अब पैसे का भी खेल हो रहा है,